नमस्कार दोस्तों, मैं हूं kartik बर्मन वेस्ट बंगाल कोचबिहार से। तो आज हम बात करेंगे Scorpio Classic की engine oil drain procedure के बारे में और engine oil filter कहाँ है लोकेशन, उसको भी आप लोगों को दिखाएंगे और बताएंगे। सबसे पहले इंजन को वर्किंग टेम्परेचर में लेना है और उसके बाद गैस को खोल देना है और इंजन कवर को खोलना है, ठीक है ना। उसके बाद इंजन ऑयल को ड्रेन कर देना है कुछ टाइम के लिए। उसके बाद आपको engine oil filter को खोलना है, क्योंकि इस गाड़ी में यानी इस इंजन में engine oil filter location ऊपर दिया है, यानी फ्रंट साइड में आपका जो वैक्यूम पंप है उसके लेफ्ट साइड में दिया हुआ है। तो इसको 27 नंबर सॉकेट की मदद से खोलना है एंटी क्लॉकवाइज, यानी आपका जैसे आपको नट बोल्ट खोलते हो वैसे ही खोलना है। तो इसके अंदर कार्टेज फिल्टर लगा रहता है, तो इसको खोल के इसको रिप्लेस करना है, ठीक है ना। तो ये क्यों मैं बता रहा हूँ इस वीडियो में, क्योंकि ये नया इंजन है, एम स्टाइलर है। तो इस गाड़ी में engine oil filter ऊपर दिया है और एम स्टाइल जितना भी इंजन है उसमें ऊपर ही engine oil filter लगा है और कार्टिस। तो हम धीरे धीरे इसको खोलेंगे, ऑयल फिल्टर को। खोलने के बाद आप लोगों को दिखाएंगे कैसे इसको ओपन और क्लोज करना है, यानी ओपन यानी खोलना है और अच्छी तरह से बिठाना है, ठीक है ना। तो हमने खोल लेंगे इसको धीरे धीरे। तो हमने खोल लिया पूरा। तो इसको यहाँ से निकालेंगे। निकालने के बाद इस ऑयल फिल्टर को खोलेंगे, ठीक है ना। तो ऑयल फिल्टर को खोलने के बाद ये जो ऑयल फिल्टर का कवर है, ठीक है ना, यानी कैप, इसको हम क्लीन करेंगे अच्छी तरह से। क्लीन करने के बाद इसका जो वायरिंग है इसको चेंज करेंगे। चेंज करने के बाद ऑयल फिल्टर को अच्छी तरह से बिठा देंगे, ठीक है ना। तो हमने खोल लिया ऑयल फिल्टर ओरिंग को, अभी फिल्टर को बिठाएंगे। तो इसको हम खोलेंगे। ये आपका ऑयल फिल्टर है नया वाला। इसको सबसे पहले हम ओरिंग को नया ओरिंग लगाएंगे या फिट करेंगे अच्छी तरह से। फिट करने के बाद सही तरीके से बिठाना है। उसके बाद ऑयल फिल्टर को अच्छी तरह से बिठाना है। ऐसे बिठाने से तो नहीं होगा, ऐसे घुमाने से आपका लॉक हो जाएगा। देखिए घुमाने घुमाने लॉक हो जाएगा, ठीक है ना। तो ऐसे ही क्लॉकवाइज घुमाने से आपका लॉक हो जाएगा और एंटी क्लॉक घुमाने से नहीं, एंटी क्लॉक घुमाने से लॉक होगा और क्लॉकवाइज घुमाने से खुलेगा, ठीक है ना। तो चलो इसके बाद इसको हम फिट करेंगे और सही तरीके से फिट करना है, नहीं तो engine oil लीकेज होने के चांसेस ज़्यादा है। तो मेरा वीडियो अच्छा लगे तो जरूर लाइक शेयर कमेंट करें, मेरे चैनल में नया है तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तो हमने फिल्टर को लगा दिया और टाइट करेंगे सही। टाइट करने के बाद ड्रेन नट को टॉर्क देंगे सही। हमने टॉर्क दे दिया, ड्रेन नट भी टॉर्क हो गया। इसके बाद engine oil डाल देंगे। तो ऐसे ही आपको करना है। और इसका engine oil filter ऊपर है, ठीक है ना, इंजन कंपार्टमेंट ऊपर। तो thank you watching for my video.